नवश्कार दोस्तों एक बाफिस से आप सभी का बहुत बश्शु आ गये थे जहां दोस्तों सभी चरणों की बोटिंग समाफ तो हो चुकी है और इसके लिए एक जिट पोल भी सामने आ चुके हैं क्यास सीटों में से किस पाड़ी कितनी सीटे जा रही हैं लेकिन रगबरद ये दो सीटे जीट सकता है इससे पहले कुछ मुद्दे हैं जिन पर चुनाब लड़े गए हैं और जो बड़े मुद्दे रहे हैं BGP कारकरता खुश नहीं रहे हैै BGP से और बड़े चुनाबी मुद्दे आसक कारकरता पैरा टीचर पुलिस कर्मियों पर नाराज की गहें बीजीपी से लेकिन सबसे बड़ी सीट जमसेत पोर पश्चिम की बात करने इसके बाद आपको रगबरदास वाली सीट की आखर दिखाएंगे तो बन्ना गुपता यहाँ पर चुनावी मैदान में कॉंग्रीस की तरफ से और बड़त उनकों बिल सकती आखरों के से और आपकी जानका रिक्री बदा दे के दो हज़ार चौदा में यहां से बीजीपी के सर्यू राय चुनावी मैदान में थे हो और एक बंपर जीत के साथ उन्होंने जमसेत पोर पश्चिम सीट हसल की थी लेकिन बीजीपी से अब बगगावत करके अब रगबरदास वाल जा दोस्तों आपको पता होगा गौरफ वल्लाप कांग्रीश की तरस से जो महागडवंदन है वो यहां से चनावी मैदान में है और बीजीपी ने सीट को जीता था दो हज़ार चौदा में लेकिन इस बार भी आखड़े बीजीपी के पक्षम है लेकिन कड़ी टकर है और क सीम रगुबरदास निकाल सकते हैं आखों के हिसाफ से यह ताजा जानकर यहां पर निकल का सामने आ रही है और जहरकन के क्या से सीटों के लिए अगर एग्जेट पूल दिखा दें जे एम एम पॉंग्रेस और आरजीडी जो महागडवंदन है वो 37 से 46 सीटे हासिल कर रहा है और कहीं ने कहीं सरकार बनाने के लिए सबसे बड़ा दल बंता नजर आ रहा है वहीं बीजीपी सिंगल लार्जिस पार्टी है इस बार वह यहां पर कोई भी गट बंदन में नहीं है इस कारण से 22 से 30 सीटों पर वहा सकते हैं आर्सू पार्टी का सईयोग मिलता है तो य अग्जिद पूल के आखरे निकल का सामने आ रहा है फिर भी आपक क्या लगता है निक holiness का स olvbag मैं से कौन जीठ सकती है और जमसेट पूरभी और जमसेट को पश्मी सीठ कोन जीठ सकता है तो अपने अंपने नीबी दे सकते हैं